अस्सलामुअलैकुम my dear students, मैं तौसीफ़ सर हूँ आपका SST teacher. I hope you are all fine. My dear students, हम हिस्ट्री में पढ़ रहे हैं topic new questions and ideas. उसका मैंने आपको थोड़ा सा पोर्शन परसों पढ़ाया था। आज हम उसी लेसन को कंटिन्यू करते हुए आज का जो टॉपिक है वो पढ़ेंगे जैनिज़्म। यानी ये एक रिलीजन है जैनिज़्म। इसका जो फाउंडर है वर्धमाना महावीरा, जिसको लॉर्ड महावीरा भी बोलते हैं। So my dear students, the last and twenty four Tirthankara of the Jain Jainas Vardhamana Mahavira also separate his message around this time, that is 2500 years ago. इसका मतलब है जो लास्ट वाला और ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकरा का मतलब होता है जो स्पिरिचुअल लीडर होता है किसी रिलीजन का, यानी जो कोई नॉलेज किसी मज़हब के बारे में हमें बताए। तीर्थंकारा ये जैनाज, ये जैनिज़्म जो अलग एक मज़हब निकला था उस टाइम पे, जो वर्धमाना महावीरा का अलग एक सोसाइटी के रिगार्डिंग एक नॉलेज अटेन हुई थी उसको, उसने एक मैसेज सेपरेट की अराउंड 2500 इयर्स एगो। उसने बोला कि कि मतलब हम किस पाथ पे चले। उसने अपने पाथ ऑफ रियलाइजेशन को अपनाया, अपने रास्ते को उसने एनलाइटमेंट हासिल की अपने रास्ते पे। तो ये जो महावीरा था ये एक क्षत्रिय प्रिंस था, यानी वैरियर ये भी था, जिस तरह लॉर्ड बुद्धा था इसी तरह ये भी एक प्रिंस था, एक बड़ा रॉयल रॉयल घर का एक बेटा था, एक वैरियर था, यानी जंगों में हिस्सा लेने वाला ख़ानदान से था, बैटल जो लड़ते हैं। इनका जो ख़ानदान था लिचवाज, ये एक ग्रुप था, एक group that was a part of Vajji Sangha. मतलब लॉर्ड बुद्धा और महावीरा दोनों संघा से रिलेटेड थे। संघा मैंने आपको बताया है जो बहुत सारे किंग्स इकट्ठे किसी पर्टिकुलर कंट्री पर्टिकुलर जगह पे हुकूमत करते हैं मिल बांट के और मशवरे करते हैं वाइज मैन इसमें। तो ये उसी संघा जिसको वजी संघा बोलते हैं, ये जो महावीरा था लिचवाज प्रिंस था। कहते हैं कि जब ये थर्टी इयर्स का हुआ उसने अपने घर को छोड़ा और he went to live in a forest, यानी वो फॉरेस्ट में रहने लगा, जंगलों में रहने लगा। बारह साल तक उसने एक हार्ड, बहुत सख्ती और लोनली लाइफ, अकेलेपन की ज़िंदगी, यानी वो तन्हा रहा उस जंगल में, जब तक at the end of which he attained enlightenment, जब तक ना उसने इल्म से रोशनास, रोशन ख्याल नहीं हुआ, यानी पूरी एनलाइटमेंट जब तक उसको पूरा इल्म हासिल नहीं हुआ, तब तक वो जंगलों में रहने लगा, बारह साल तक। फिर उसके बाद ही टॉट ए सिंपल डॉक्टराइन यानी उसने लोगों को एक डॉक्टराइन दी। डॉक्टराइन का मतलब होता है सेट ऑफ़ बिलीफ्स यानी रास्ता दिया सच्चाई का। उसने कुछ चीज़ें बताई, टीचिंग्स दी लोगों को। उसने बताया men and women who wish to know the truth must leave their homes किसी भी मर्द या औरत को अगर सच्चाई के रास्ते के बारे में जानना है, अपनी रियलिटी के बारे में जानना है तो उसको अपने घरों को ज़रूरी छोड़ना होगा। तो इसके बाद उसने बोला कि सबको इन रूल्स, जो स्ट्रिक्ट रूल्स ऑफ़ अहिंसा है, अहिंसा का मतलब होता है respect for all living things, avoid of violence, यानी इस जंग को जो हमारे, जो ये रेस्पेक्ट है एक दूसरे का कि हमें करनी चाहिए, ये जो ये जो रास्ता है जिसके, जिसमें लड़ाई का रास्ता है, अहिंसा का रास्ता है, एक दूसरे को तकलीफ पहुँचाने का रास्ता है, दुख पहुँचाने का रास्ता है, ये हमें लीव करना चाहिए, ये छोड़ना चाहिए। हमें किसी को हर्ट या मारना नहीं चाहिए, किसी को दुख नहीं देना चाहिए, तकलीफ नहीं देनी चाहिए, और किसी लिविंग बीइंग को, जो भी जानदार चीज़ है, उसको मारना नहीं चाहिए। उसने बोला महावीरा ने, जो लॉर्ड महावीरा था, जैनिज्म का जो फाउंडर था, all beings said Mahavira long to live, सबको मतलब जीने का हक है और हर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी प्यारी होती है। Ordinary people could understand the teachings of Mahavira. कहते हैं कि जो ऑर्डिनरी लोग थे, जो आम लोग थे, उनको इनकी टीचिंग्स समझ आती थी और उसके बहुत सारे फॉलोअर्स बन गए, क्योंकि इनकी जो लैंग्वेज थी उस टाइम प्राकृत, वो आम लोग भी समझ सकते थे। इसके अलावा बहुत सारे फॉर्म्स थे प्राकृत के, जैसे ये डिफरेंट कंट्रीज़ में रीजन टू रीजन ये यूज़ होती थी। जैसे प्राकृत जो मगध में बोली जाती थी उसको मगधी बोलते थे। अच्छा, इस जो इसके बाद जो फॉलोअर्स है महावीरा के, उनको जैनाज बोलते हैं। जो भी इस रिलीजन को फॉलो करते हैं, जैनिज्म को, उनको जैनाज बोलते हैं। वो कैसे रहते थे? वो अपनी ज़िंदगी को बहुत सिंपली मतलब गुजारते थे। वो they all begging for food, वो फूड के लिए बैग करते थे, जगह जगह जाते थे, क्योंकि उन्होंने उनको बोला था कि ऑनेस्टी, एब्सोल्यूट ऑनेस्टी, जो सच्चाई और ईमानदारी इसी में है कि हम चोरी ना करें। वो क्या करते थे फिर इसके फॉलोवर जगह जगह ये हुजूम चलता जाता था, कारवानी चले जाते थे, जहाँ पे भी ये टीचिंग्स देते थे, फॉलोवर इसके साथ जाते थे, तो ये फूड के लिए बैग करते थे, लोग उनको घर घर भी मतलब ये देते थे, खाना फूड वगैरह देते थे।
और सेलिबेसी में रहते थे, यानी वो अनमैरिड होते थे। जो उसके फॉलोअर्स थे वो दुनिया की जो डिज़ायर्स है उनको छोड़ना पड़ता था उनको। ये बिल्कुल अनमैरिड होते थे और ये गिव अप करते थे अपनी सारी ज़िंदगी इसी की, इस रिलीजन के पीछे पीछे। और इंक्लूडिंग देयर क्लोथ्स, सब जो ये क्लोथ्स वगैरह थे लोग इनको देते थे, इंक्लूड ये सब मतलब दान करते थे। It was very difficult for most men and women to follow, मतलब किसी इंसान को अब कभी कभार ऐसा होता है कि ये बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स होने की वजह से कभी कोई अब जो भी बचता था तो थाउजेंड्स ऑफ इंसानों ने अपने घर छोड़े, मगर कुछ ऐसे रहे तो वो क्या करते थे, वो इनको फूड प्रोवाइड करते थे। जो अब बहुत सारे लोग इन रूल्स को फॉलो करते थे वो नन्स बन गए, मोंक्स बन गए, मतलब उन्होंने अलग तरह से अपनी ज़िंदगी दूसरी जगह पे गुजारनी स्टार्ट की। और बाकी लोग जो जहाँ से भी गुजरते थे उनकी, उनका ये फ़र्ज़ बनता था, काम होता था कि उनको फूड प्रोवाइड कर दिया जाए। जैनिज़्म को ज़्यादा सपोर्ट ट्रेडर्स करते थे, इवन फार्मर्स को जो ये इंसेक्ट्स होते हैं छोटे छोटे, उनको जब वो क्रॉप्स उगाते थे तो वो इनको मार नहीं सकते क्योंकि ये डिफ़िकल्ट रूल्स इसी जैनिज़्म में है। छोटे छोटे इंसेक्ट्स को मारना भी नहीं है। हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स तक ये सेपरेट हुआ different parts of North India, Gujarat, Tamil Nadu और कर्नाटका में। जो ये महावीरा की टीचिंग, जो जैनिज़्म रिलीजन है, ये पूरे इंडिया में और आउटसाइड इंडिया में भी बहुत इसके फॉलोअर्स बन गए। और इसको ऑरली और बहुत सेंचुरीज तक मतलब लोगों ने बोला, एक दूसरे को ट्रांसफ़र किया जनरेशन टू जनरेशन। और पंद्रह सौ साल तक मतलब ये जो है मतलब अवेलेबिलिटी इसकी होनी, फिर इसको प्रिंट किया गया। तो इस रिलीजन की बहुत बड़ी मतलब इस रिलीजन ने बहुत छाप भी छोड़ी है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, मैंने आप आपको जैनिज़्म के बारे में थोड़ा बहुत बोला, तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। This is all for today, thank you so much, अल्लाह हाफिज़।